अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, प्री बोर्ड एग्ज़ाम का PBA paper है Physics class 9th, तो उसका हम सोल्यूशन देख रहे हैं डिटेल के साथ। तो इसका टोटल मार्क्स 10 है इस जो PBA paper है इसमें, और टाइम 45 मिनट था। जो ये पेपर है इसकी जो ये खूबी है वो ये है कि इस एक पेपर में 3 प्रैक्टिकल्स को कवर किया गया है। यूँ समझें कि अगर आप इस पेपर को समझते हैं तो आपके 3 प्रैक्टिकल्स तैयार हो जाते हैं। ठीक है, इस तरह से इस पेपर को यानी कि सेट किया गया है। बहुत ही अच्छा पेपर बना हुआ है। तो हम इसके सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। ये इंस्ट्रक्शंस हैं, इनको आप देख लें और हम अब सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। नोट देखें, नोट लिखा हुआ है, attempt all questions and answer the questions within the provided space। जो स्पेस दी हुई होगी वहीं पर आपने उसके आंसर्स देने हैं क्वेश्चंस के। तो सेक्शन ए देखें, सेक्शन ए में स्टेटमेंट है कि क्वेश्चन नंबर 1 है, कहते हैं look at this screw gauge and answer the questions given below। ये स्क्रू गेज आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। कहते हैं कि आप इस फिगर को देखें और आप नीचे क्वेश्चंस पूछेंगे, उनके आपने आंसर्स देने हैं। तो सबसे पहले तो इसके इंपॉर्टेंट पार्ट्स के नाम देख लें, ठीक है। ये नाम है, ये पूछे जा सकते हैं किसी जगह पर, किसी भी एग्ज़ाम में वो एरो लगा देंगे और कहेंगे इसका नाम लिखें इस पार्ट का, ठीक है। तो आपको इनके नाम भी आने चाहिए वैसे। अब नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। कहते हैं write down formula to find least count of screw gauge। Screw gauge का लीस्ट काउंट कैसे मालूम करते हैं? आपको पता है pitch divided by number of divisions on circular scale। तो लीस्ट काउंट का यही फार्मूला होता है ना, least count is equal to pitch of screw gauge divided by number of divisions on circular scale। तो उन्होंने कहा था जस्ट फार्मूला लिखें, तो आपने यहाँ फार्मूला लिख दिया, ठीक है। उसके बाद कहते हैं कि if the pitch of screw gauge is 0.5 millimetre, pitch of screw gauge is 0.5 millimetre and number of divisions on circular scale are 50, then calculate least count। Circular scale पर डिवीजन्स की तादाद कितनी है? 50। तो हमें क्या मालूम करना है? Least count. तो लीस्ट काउंट क्या होता है? Pitch divided by number of divisions on circular scale। Pitch कितनी है? 0.5 मिलीमीटर और नंबर ऑफ डिवीजन्स 50 डिवाइड में आ गया। 0.5 डिवाइड बाई 50 करें तो 0.01 मिलीमीटर आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद ये भी एक नंबर का था, यहाँ पर ये क्लियर हो गया, ठीक है। ऊपर फार्मूला था, नीचे उन्होंने उसका लीस्ट काउंट की वैल्यू पूछ ली थी डाटा देके। कहते हैं write main scale reading, main scale reading बताएं। तो मेन स्केल रीडिंग देखने के लिए फिगर पे चलें।
तो ये आप देखें हमारे पास ये मेन स्केल लिखा हुआ है कि ये जो ऊपर स्केल आपको नज़र आ रहा है ये मेन स्केल है। इसकी जब हमने रीडिंग देखनी है तो उसके लिए देखें ज़ीरो के बाद कितनी लाइंस आपको नज़र आ रही हैं, वो जो थ्रेड्स बनी हुई हैं छोटी छोटी लाइंस, ज़ीरो के बाद मेन स्केल के ऊपर कितनी लाइंस हैं ऊपर। ज़ीरो वाली आप काउंट नहीं करेंगे, ज़ीरो से आगे 1 1 2 3 4, 4 लाइंस तो ऊपर हैं, ठीक है। और ये दो बड़ी लाइंस के दरमियान छोटी छोटी लाइंस नीचे वाली साइड पर भी आपको लगी नज़र आ रही होंगी मेन स्केल पर। ये बेसिकली उनको डिवाइड करती हैं, उनको हाफ, उनके दरमियान हाफ डिस्टेंस पर वो लाइन लगाई गई है। तो इसका मतलब ये है कि ये 4.5 मिलीमीटर, आपको पता होना चाहिए दो कंसेक्टिव थ्रेड्स के दरमियान, छोटी लाइंस के दरमियान जो डिस्टेंस है होता है वो हमारे पास होता है 1 मिलीमीटर, ठीक है। तो ये यहाँ ऊपर हमारे पास 4 मिलीमीटर और आगे 0.5, 4.5 मिलीमीटर हमारे पास ये मेन स्केल रीडिंग आ जाएगी। सो हमारे पास आ गया 4.5 main scale, 4.5 millimetre main scale reading, ठीक है। तो इसके 0.5 मार्क्स थे। कहते हैं write circular scale reading, circular scale reading भी बताएं। तो सर्कुलर स्केल रीडिंग बताने के लिए आपने क्या करना होगा बेसिकली कि सर्कुलर स्केल रीडिंग का फार्मूला आना चाहिए, वो होता है N multiplied by least count. N क्या होता है? कंसाइडिंग डिवीजन। सर्कुलर स्केल का कौन सा डिवीजन है जो इंडेक्स लाइन के साथ कंसाइड कर रहे हैं, तो वो होता है एन। और लीस्ट काउंट आपको मालूम है कि स्क्रू गेज का 0.01 मिलीमीटर लीस्ट काउंट होता है। तो हम यहाँ से देखते हैं एन कितना आता है हमारे पास, कंसाइडिंग डिवीजन कौन सा है। तो ये हमारे पास सर्कुलर स्केल है, ये जो थिम्बल स्केल इन्होंने लिखा हुआ है बेसिकली ये सर्कुलर स्केल है। और इस पर आप देखें कि कौन सा डिवीजन कंसाइड हो रहा है। तो यहाँ से देखें 20, 20 के बाद ऊपर चलें 21 एंड 22, तो 22 डिवीजन है, 22 वाली लाइन है जो यहाँ पर कंसाइड हो रही है, ठीक है। तो 22 कंसाइडिंग डिवीजन है एन। तो हम चलते हैं इधर, यहाँ एन की जगह पर हमने क्या लिखा 22 मल्टीप्लाई लिस्ट काउंट क्या होता है स्क्रू गेज का 0.01 मिलीमीटर, इसको मल्टीप्लाई करें तो 0.22 मिलीमीटर हमारे पास सर्कुलर स्केल रीडिंग आ जाएगी। ये CSR in short लिखा है, सर्कुलर स्केल रीडिंग, ठीक हो गया। उसके बाद कहते हैं what will be the thickness of the metal strip in the above figure. कहते हैं ये जो ऊपर फिगर आपको दी है इसमें मेटल स्ट्रिप की थिकनेस कितनी होगी। आप ऊपर देखें, अब अक्सर बच्चे जो हैं वो कुछ ये कह रहे होते हैं कि इनके दरमियान तो कोई मेटल स्ट्रिप लगाई हुई नहीं है, तो ये हम कैसे थिकनेस बताएं ये वो। तो भाई उन्होंने कहा है कि ये जिस जहां आपको रीडिंग्स नज़र आ रही हैं इसका मतलब है यहाँ पर हमने किसी चीज़ का लेंथ मालूम की है, थिकनेस मालूम की है, या कोई बॉल रखी है, कोई वायर रखी है, जो भी चीज़ हो, ठीक है। उन्होंने नाम दे दिया कि वायर है, ठीक है, उसकी थिकनेस बताएं। तो आपका कंसर्न रीडिंग्स के साथ है, आपने रीडिंग्स बतानी है कि इस पर कितनी उस चीज़ की लेंथ बन रही होगी, थिकनेस कितनी बन रही होगी, इन रीडिंग्स के साथ आपका कंसर्न है, ठीक है।
ये नहीं है कि आपने यहाँ वायर नहीं लगाई तो हम कैसे, मेटल स्ट्रिप नहीं लगी हुई तो हम कैसे कैलकुलेट करें। भाई आपको रीडिंग्स तो नज़र आ रही है ना, आपका फोकस रीडिंग्स पर होना चाहिए, ठीक है। आपने मेजरमेंट लेनी है, ठीक है। अच्छा, अब देखें थिकनेस के लिए मालूम करने के लिए उसका फार्मूला होता है main scale reading plus vernier scale reading, ठीक है। तो मेन स्केल रीडिंग कितनी थी हमारे पास, 4.5 ऊपर आपने निकाली ये थर्ड पार्ट में, और circular scale reading fourth part में निकाली 0.22, इसको ऐड करें तो ये हमारे पास थिकनेस बन जाती है 4.72 मिलीमीटर। डन हो गया। अब नेक्स्ट चलें, name and calculate the type of errors shown in the given figures. पहले तो कहते हैं कि आप नाम लिखें कि एरर है कौन सा, पॉजिटिव है या नेगेटिव है। फिर कहते हैं कि है कितना, उसको कैलकुलेट भी करें कि कितना एरर है, उसकी वैल्यू भी बताएं। तो आपने क्या करना है कि इस फिगर में देखें तो ये ज़ीरो जो है, सर्कुलर स्केल का ज़ीरो, वो अप्रोच ही नहीं कर रहा, वहाँ ज़ीरो तक पहुँच ही नहीं पा रहा, ठीक है। यानी कि सर्कुलर स्केल का ज़ीरो बिलो है किसके, इंडेक्स लाइन से, इंडेक्स लाइन से नीचे है। तो इसका मतलब है कि ये हमारे पास कौन सा एरर होगा, पॉजिटिव एरर, ठीक है। तो ये हमारे पास टाइप तो हमने मालूम कर ली कि ये पॉजिटिव एरर है, ठीक है। अब है ये कितना, वो कैलकुलेट करना है। तो कितना एरर है ये कैलकुलेट करने के लिए आपने देखने होते हैं कि कितने डिजिट जो है वो कितनी लाइंस हैं जो बिहाइंड हैं, यानी कि इंडेक्स लाइन से नीचे सर्कुलर स्केल की कितनी लाइंस हैं जो ज़ीरो, सर्कुलर स्केल का ज़ीरो और इंडेक्स लाइन के ज़ीरो तक कितनी लाइंस दरमियान में है, तो वो हमारे पास एन आ जाएगा। तो एन हमारे पास बन रहा है यहाँ पर 1 2, तो ये दो छोटी छोटी लाइंस हैं। अगर आप गौर से देखें तो सर्कुलर स्केल के ज़ीरो के बाद एक छोटी और एक और स्मॉल थ्रेड बनी हुई है, ठीक है। तो ये दो छोटी लाइंस हैं बेसिकली, ये हमारे पास एन होगा यहाँ पर। तो इस एन को मल्टीप्लाई करना है हमने लीस्ट काउंट के साथ। ज़ीरो एरर कैलकुलेट करने के लिए हम n multiplied by least count करेंगे। एन हमारे पास 2 आए और लीस्ट काउंट 0.01 मिलीमीटर होता है, मल्टीप्लाई करें 0.02 मिलीमीटर, ठीक है। तो ये हमारे पास ज़ीरो एरर है जो कि पॉजिटिव ज़ीरो एरर है। अब उन्होंने कहा है कि इस फिगर के बारे में बताएं कि यहाँ कौन सा एरर है और कितना है। तो इसमें देखें आप तो ज़ीरो क्रॉस कर चुका है इंडेक्स लाइन ज़ीरो को, ठीक है। तो अगर सर्कुलर स्केल का ज़ीरो इंडेक्स लाइन ज़ीरो को क्रॉस कर जाए तो उस वक्त हमारे पास नेगेटिव ज़ीरो एरर होता है, ठीक है। तो नेगेटिव, अब हमने टाइप तो लिख दी यहाँ पर कि ये नेगेटिव ज़ीरो एरर है, ठीक है, लेकिन ये है कितना वो कैलकुलेट करने के लिए फार्मूला वही है, n multiplied by least count। N हमारे पास यहाँ कंसाइटिंग डिवीजन नहीं है, बेसिकली हमने देखना है कि कितने कितने डिजिट्स हैं जो कितनी लाइंस हैं जो क्रॉस कर चुकी हैं, ठीक है।
तो 0 के यानी कि सर्कुलर स्केल के 0 से नीचे और इंडेक्स लाइन के ऊपर कितनी लाइंस बन रही हैं, तो ये हमारे पास बन रही हैं ऑलमोस्ट 1 2 3 4, ठीक है। तो ये हमारे पास बन रही हैं 4 लाइंस, ठीक है। तो n हमारे पास 4 आया, मल्टीप्लाई 0.01 मिलीमीटर, तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा 0.04 मिलीमीटर आ जाएगा, ठीक है। लीस्ट काउंट हमने लिखा ना 0.01, तो और n हमारे पास वो थ्रेड्स थी जो इंडेक्स लाइन 0 और सर्कुलर स्केल 0 तक हैं, ठीक है। अब ये कैलकुलेशन हो गई पॉजिटिव एरर की और नेगेटिव 0 एरर की स्क्रू गेज केस में। Next section B, section B में देखें तो कहते हैं find the density of object by using Archimedes principle from the given figure, जबकि density of water at room temperature 1000 kg per metre cube है। ये आपको इन्फॉर्मेशन है, याद भी होनी चाहिए, वो ना भी दे दे तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अच्छा जी, अब इधर देखें आप, कहते हैं कि ये हमारे पास एक मैस है जो कि 7 kg है, उसको वाटर के अंदर अभी इमर्स नहीं किया, तो ऊपर यहाँ पर नज़र आ रहा है कि 7 नज़र आ रहा है, 7 लिखा हुआ है, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ है, इसको वाटर के अंदर इमर्स कर दिया है। जब वाटर में इमर्स कर दिया है तो वो जो ऊपर स्केल नज़र आ रहा है वो उसकी जो नीडल है वो 5 पे आ गई है, ठीक है। तो पहले 7 पे थी, अब 5 पे आ गई, मतलब ये है कि वेट कम हो गया है। और आपको पता है वेट क्यों कम होता है जब भी किसी बॉडी को वाटर में इमर्स करें, वो इसलिए कि वाटर उस बॉडी पर अप थ्रस्ट लगाता है, अपवर्ड फोर्स लगाता है, ठीक है। इस वजह से उस बॉडी का वेट डिक्रीज़ हो जाता है। अब वो कहते हैं कि आप इसके मुताबिक ये जो ऑब्जेक्ट है, जो 7 kg का ऑब्जेक्ट हमने इसमें इमर्स किया है, इसकी डेंसिटी बताएं कितनी होगी। तो फार्मूला याद रखें, आपको पता है आर्किमिडीज़ प्रिंसिपल जो है किसी भी सॉलिड बॉडी की डेंसिटी मालूम करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो D is equal to W1 by W1 minus W2 multiplied by density. अब W1 क्या है, वेट इन एयर। जब आपने उसमें लिक्विड में इमर्स नहीं किया, ठीक है, तो उस वक्त जो वेट होगा बॉडी का एयर के अंदर वो W1 होगा, ठीक है। और W2 कौन सा होना है, जब आप उसको इमर्स कर देते हैं, ठीक है, वो उसका W2 होना है। तो W1 minus W2 basically weight difference है, ठीक है। और multiplied by density of water, rho जो है ये डेंसिटी ऑफ वाटर है और कैपिटल D जो है ये डेंसिटी ऑफ सॉलिड के लिए, ठीक है। तो ये फार्मूला आप याद रखें, ये बुक में भी मौजूद है, इस तरह का न्यूमेरिकल भी आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पता है कि वेट्स तो आपको नहीं दिए हुए, मैसेज नज़र आ रहे हैं, kg जो है बेसिकली मैस है। तो W किसके इक्वल होता है, mg के। तो W1 की बात कर रहे हैं तो मतलब हम एयर केस में बात कर रहे हैं, तो मैस हमारे पास 7 है और g की वैल्यू कितनी है 10। डिवाइड में W1 वही 7 मल्टीप्लाइड बाई 10 mg हो गया, माइनस W2, W2 क्या है, M2g, तो M2 हमारे पास बेसिकली बनेगा, यहाँ पर देखें तो 5 नीडल जो है वो 5 पर शो हो रही है ना, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर हमारे पास मैस 5 है, मल्टीप्लाई जी की वैल्यू कितनी, वही 10। जी की वैल्यू तो चेंज नहीं होती ना, क्योंकि अर्थ सरफेस पर ही ऑब्जर्वेशन ले रहे हैं, उसको हमने कहीं मूव तो नहीं करवाया, सिर्फ ऑब्जेक्ट को वाटर में इमर्स किया। तो 5 मल्टीप्लाइड बाई 10 और उसके बाद होल मल्टीप्लाइड कर दिया 1000 डेंसिटी को, तो 10 बाई 7 70, 70 माइनस 5 20 और मल्टीप्लाई 1000, तो इस तरह हमने किया तो ये बना 3500 kg पर मीटर क्यूब, ये सॉलिड की डेंसिटी आ गई है, ठीक है। ये हमारे पास सोल्यूशन है इसका। तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल में जो एक्सपेरिमेंट है वो भी इसी तरह ही है, बिल्कुल यही चीज़ें उसमें से पूछी जा सकती हैं जो कि यहाँ पूछी गई हैं। अच्छा, उसके बाद है based on the figure below answer the given questions। कहते हैं ये नीचे आपको फिगर नज़र आ रही है, आप इस फिगर को देख के नीचे आंसर्स दें। तो इस फिगर को पहले गौर से देखें तो ये एक हमारे पास पिवट पॉइंट है, ठीक है, जिसके ऊपर जी लिखा हुआ है, बेसिकली ये सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी यही है, और उसके ऊपर एक यूनिफॉर्म विड्थ का रॉड रखा हुआ है, ठीक है, या कोई भी चीज़ यूनिफॉर्म विड्थ की है जिसको स्टेबल किया गया है। उसके बाद कहते हैं कि अब आपको ये मालूम होना चाहिए कि इसकी जो लेंथ है वो 0 सेंटीमीटर से शुरू होकर 100 सेंटीमीटर, मतलब 100 सेंटीमीटर लेंथ का ये रॉड है, ठीक है, यूनिफॉर्म विड्थ का। तो जब कोई भी स्केल या कोई भी रॉड यूनिफॉर्म विड्थ का होगा तो उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी हमेशा सेंटर पर लाई करेगा, ठीक है। तो अब इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी सेंटर पर होगा तो मतलब वो कौन सा पॉइंट होगा, आपको ये कॉमन सेंस थोड़ी यूज़ करनी चाहिए कि उसका सेंटर पॉइंट कौन सा होगा। अगर 100 सेंटीमीटर लेंथ है तो उसका सेंटर कहाँ बनेगा, तो उसका सेंटर तो बनेगा 50 सेंटीमीटर पर, ठीक है। तो मतलब जहाँ जी पॉइंट है वो 50 वैल्यू है, जी पर कितनी वैल्यू है, 50 सेंटीमीटर, यानी कि लेफ्ट पे और 50 राइट पर। आगे समझ। अब नीचे आंसर्स आप देखें, कहते हैं कि आप इनके answer, what is the value of D, D की वैल्यू बताएं। अब देखें डी जो है ये जी और ये डब्ल्यू वेट जो है इसके दरमियान डिस्टेंस है। अब आपको पता होना चाहिए कि ये जो वेट है ये 15 सेंटीमीटर पर हैंग किया गया है, तो मतलब ये 0 के बाद 15, ये इस साइड वाले तो हमारे पास काउंट ही नहीं होंगे। डिस्टेंस वो होना है जो जी और 15 तक है। तो जी पर वैल्यू कितनी है, 50। 50 में से माइनस करेंगे ना हम ये 15 माइनस करेंगे क्योंकि ये हमारे पास डी में ये इससे पीछे वाली जो लेंथ है वो डी में नहीं काउंट हो रही, ठीक है, इसलिए 50 में से 15 माइनस करें तो 35 सेंटीमीटर आ जाएगा। ये हमारे पास डी की वैल्यू, कैपिटल डी की वैल्यू आ जाएगी, जिसे मोमेंट आर्म भी कह सकते हैं, ठीक है, इस साइड का।
उसके बाद कहते हैं if L is 20 centimetre, कहते हैं अगर L की वैल्यू, L आपको नज़र आ रहा है कि मोमेंट आर्म है M और G के दरमियान, ठीक है। कहते हैं कि अगर ये 20 सेंटीमीटर हो तो at what point on the Y the mass M is being hanged. कहते हैं कि Y पर कितनी वैल्यू होगी फिर, जिस तरह के यहाँ 15 सेंटीमीटर, G पर 50 सेंटीमीटर, तो V पर कितनी वैल्यू होगी, कहते हैं आप ये बताएं। तो ये तो बहुत ही आसान है कि G तक 50 लिखा हुआ है, 50 सेंटीमीटर, उसमें ये L add कर दें 20 सेंटीमीटर, तो 50 प्लस 20 70 सेंटीमीटर। सो Y पर कितना होगा, 70 सेंटीमीटर। डन हो गया। अच्छा जी, Y पर 70 सेंटीमीटर लिखा होगा यानी कि स्केल पर। उसके बाद कहते हैं if the value of W is 60 newton, ये W आपको नज़र आ रहा है, उसके ऊपर 15 सेंटीमीटर लिखा हुआ है, तो उसमें कहते हैं कि W की वैल्यू कितनी है, 60 newton. Calculate the value of anti clockwise moment, anti clockwise moment की वैल्यू बताएं। तो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट बेसिकली क्या होता है, force multiplied by moment arm, moment जो भी हो, ठीक है। तो इसमें आपको मालूम है कि हमारे पास मोमेंट आर्म यहाँ पर D है, ठीक है, और फोर्स हमारे पास वेट की फोर्स है मल्टीप्लाइड बाई वेट, क्योंकि फोर्स वेट के इक्वल होती है ना। So moment arm multiplied by force की जगह पर हमने वेट लिख दिया। तो D की वैल्यू कितनी थी, 35 सेंटीमीटर मालूम की थी, वेट कितना है 60 न्यूटन, मल्टीप्लाई करें 2100 न्यूटन सेंटीमीटर, तो ये आंसर आ जाएगा। अगर आप इसको ऐसे यूनिट में करना चाहें न्यूटन मीटर में, तो सिंपल 100 पर आप डिवाइड कर देंगे, तो ये 21 न्यूटन मीटर आंसर आ जाएगा। तो इस तरह आपका ये PBA paper जिसमें आपने 3 प्रैक्टिकल्स कवर किए हैं, यूँ समझिए कि अगर आपने ये समझ लिए हैं तो आपके 3 प्रैक्टिकल्स बोर्ड के लिए तैयार हो चुके हैं, ठीक है। मज़ीद PBA papers की वीडियोस इस चैनल पर और भी मौजूद हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। दूसरे एक्सपेरिमेंट्स वगैरह, हुक्स लॉ इंपॉर्टेंट है, आप उसको भी देख लें, ठीक है। तो अल्लाह हाफिज़।